हेलो बच्चों, बच्चों आज हम करेंगे कंप्यूटर ग्राफिक्स की फर्स्ट यूनिट के अंदर हमारे पास टॉपिक है कलर सीआरटी मॉनिटर्स। भाई इसके अंदर हम टॉपिक करेंगे beam penetration technique. पहले से मैं आपको थोड़ा पहले बता दूं, देखो अभी हमने जस्ट पहले क्या किया कि सीआरटी क्या होती है, कैथोड रे ट्यूब, जहां पे हमने क्या देखा था कि वो एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कैसे कन्वर्ट करती है एक विजुअल सिग्नल में, सारी टेक्निक हमने पढ़ी थी। उसके जस्ट बाद हमने क्या कॉन्सेप्ट पढ़ा था, हमने पढ़ा था वेक्टर स्कैन डिस्प्ले, या जिसे हम random scan display भी कहते हैं। वहां पे हमारे पास क्या कॉन्सेप्ट था कि हमने सीआरटी को कैसे यूज करके पॉइंट, लाइन, टेक्स्ट या कोई भी कैरेक्टर हमने कैसे प्रिंट कराया, यही चीज थी हमारे पास वेक्टर स्कैन डिस्प्ले के अंदर। देन थोड़ा सा हम आगे बढ़े, तब हमारे पास आया रास्टर स्कैन डिस्प्ले। ओके, वहां पे क्या कॉन्सेप्ट था कि कैसे वो सीआरटी को यूज करके कलर्स यानी पिक्स, पिक्सल या कलर्स की फॉर्म में हमें इमेज जनरेट कर रहा है, यही चीज थी ना, ठीक है। अब बात आती है हमारे पास कलर सीआरटी मॉनिटर्स। अब एक चीज बताइए, जब आपने रास्टर की रास्टर की बात करूंगा मेनली, हमने वहां पे बात करी थी कि पिक्सल है, पिक्सल के तीन कंपोनेंट होंगे, रेड, ग्रीन, ब्लू, मेनली हम जिसकी बात करते हैं। वहां पे हम फ्रेम बफर में हमने उस पिक्सल के तीनों की आरजीबी की वैल्यू डाली और कलर में हमें इमेज मिल गई। बट ये बात थी एक सॉफ्टवेयर लेवल पे कि हमने कोडिंग बेस पे क्या वैल्यू मिल रही है वो डाली है, वो फ्रेम बफर में रजिस्टर्स में जा रही है और काम हो रहा है। बट सोचने वाली बात थी, क्या सिर्फ इतनी ही चीजों से सीआरटी क्या कोई कलर की चीज हमें इमेज दिखा देगा स्क्रीन पे? नहीं। तो यहां पे हम पता है क्या करने वाले कि कैसे सीआरटी कलर में चीजों को दिखाता है, वो कॉन्सेप्ट आया था इस कलर सीआरटी मॉनिटर्स के अंदर, ठीक है। तो पहले हम थोड़ा सा कलर सीआरटी मॉनिटर के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, देन beam penetration technique पे आएंगे, ठीक है। तो प्लीज वीडियो पूरी देखना एंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए आप, चलो पहले वो बाद में मेरे मन में एक बात आई थी, मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले देखो चीज क्या है कि जो नॉर्मल सीआरटी थे हमारे पास, they can generate images of single color due to the limitation of phosphorus phosphor, बार बार मैं फॉस्फोरस बोल जाता हूं, हमें आदत है, due to the limitation of phosphor coating. अब हमने जो सीआरटी यूज करे थे वहां पे एक सिंगल लेयर थी हमारे पास, सिर्फ सिंगल लेयर फॉस्फोर की, जिसकी वजह से चाहे वो हमारे आ, हमारे पास जो वेक्टर स्कैन डिस्प्ले था वो सिंगल कलर में हमारे पास एक ही कलर में इमेज को दिखाता था। मेनली आई थिंक मुझे कलर शायद व्हाइट कलर था, उसमें दिखाता है। इलेक्ट्रॉन की बीम आती है उस फॉस्फोर कलर पे, जो भी कलर की कोटिंग होगी उस पर जाके स्ट्राइक करेगी और उस कलर की वो चीज हमें दिखा देती है। ये कॉन्सेप्ट था, ठीक है। बट जब बात आती है कि हमें बहुत सारे कलर चाहिए हो फिर क्या करेंगे, तो देखो कैसे कॉन्सेप्ट चलता है।
तो हमारे पास जब कलर सीआरटी की बात आती है तो हमने क्या कहा कि it generates a range of colours by combining the emitted light from the multi layered phosphor coated colour CRT. यानी कि वो कहता है कि जब आप कलर सीआरटी की बात करते हो तो वहां पे क्या होता है, सीआरटी स्क्रीन तो वही है हमारे पास, सीआरटी का सारा कॉन्सेप्ट वही चल रहा है, बट यहाँ पे अब आपके पास एक लेयर नहीं होगी, ये याद रखना। हो सकता है दो हो, हो सकता है तीन हो, बट अब एक लेयर नहीं होगी, कितनी लेयर होगी, मल्टी लेयर होगी फोस्फोर की। एंड जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉन की बीम जो निकल रही है वो उस, आ, जो फोस्फोर की हमारे पास लेयर है डिफरेंट डिफरेंट उस पर स्ट्राइक करेगी एंड उसके अकॉर्डिंग वो क्या करेगी, कलर्स को जनरेट करेगी। ठीक है, कुछ पर्टिकुलर रेंज होगी हमारे पास, उन कलर्स को जनरेट करेगी। समझ गए बात? इलेक्ट्रिक यहाँ से डायग्राम से बहुत छोटे से जल्दी से समझा देता हूं मैं आपको। देखो अभी मैं बात नहीं करूंगा रेड एंड ग्रीन की, सिंपल एक कॉन्सेप्ट बताऊंगा। ये इलेक्ट्रॉन की बीम है और मैंने यहाँ पे काफी सारी कोटिंग कर रखी है अलग अलग। तो इलेक्ट्रॉन की बीम निकलेगी एंड वो उस कोटेड कलर पे स्ट्राइक करेगी एंड कलर जनरेट करेगी। ओके, अब देखो कलर को जनरेट करने के लिए उन्होंने क्या कहा कि there are basic two techniques used for producing colour display. अब मुझे सीआरटी के अंदर अगर कलर डिस्प्ले बनाना है, कलर इमेज दिखानी है, तो उसके लिए इन्होंने बेसिकली दो टेक्निक निकाली है। पहली टेक्निक है हमारे पास Beam Penetration Technique, जो आज हमारा टॉपिक है, और दूसरी टेक्निक है हमारे पास शैडो मास्क टेक्निक, जो हम अगली बार करेंगे। ओके, चलिए तो यहाँ पे अब हम Beam Penetration Technique के बारे में पढ़ते हैं कि एग्जैक्टली Beam Penetration Technique होती क्या है। देखो beam penetration technique is used with raster scan display, यानी हमारे पास जो वेक्टर रास्टर हमारे पास, सॉरी वो जो थे, इससे आगे हम मैं आ, रास्टर जो हमने बाद में पढ़े था, एक्चुअली मैं वेक्टर में कंफ्यूज हो गया था, वेक्टर के बाद हमने रास्टर पढ़ा था। तो रास्टर स्कैन डिस्प्ले में हम बेसिकली इसको यूज करते हैं। वेयर गाइज एक छोटी सी मिस्टेक हो गई थी, जब मैं एक्सप्लेन कर रहा था तब भी मुझे लगा कि शायद मैंने गलत लिख लिया है या ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, बट मैं फिर भी उसको बता गया। तो वो छोटी सी मिस्टेक नहीं है, I think वो बहुत बड़ी मिस्टेक है। वो ये थी कि ये रास्टर नहीं था, ये random scan display में हमारे पास यूज होती है, यानी वेक्टर स्कैन डिस्प्ले में। ठीक है, गलती से मैंने रास्टर लिख लिया था, तो आप इसको रैंडम, रैंडम में ही होती है ये, ठीक है। तो मैंने गलती से रास्टर बताया, आपको रैंडम समझ के इसको चलना आ गया, ठीक है। चलिए यही चीज़ थी, इसलिए मैंने वीडियो के एंड में जब एक बार लगा कि शायद मैंने गलत लिख दिया इसको, तो मैंने चेक किया, हाँ वाकई में वो गलत लिख दिया था, तो उसको मैं करेक्ट कर रहा हूँ बीच में ही। अब आप कंटिन्यू वहीं से वीडियो देख लीजिए, ठीक है।
CRT is coated with of two layers of phosphor. इसके अंदर क्या होगा कि जो हम सीआरटी यूज करेंगे, हम इसमें रास्टर स्कैन डिस्प्ले के अंदर डालेंगे, उस सीआरटी के अंदर दो कोटिंग होगी इस बार फॉस्फोर की। जो सी कौन कौन सी होगी, basically red and green use की जाती है। तो यहाँ पे अब हम सीआरटी जो हमारे पास आने वाली है, ठीक है, उसके अंदर हम क्या करेंगे, रेड एंड green color की फॉस्फोर की कोटिंग कर देंगे। ठीक है जी, चलिए अब आगे काम कैसे होगा उसको देखते हैं। जो outer layer होगी वो red color की होगी। देखो ये outer layer है, ये रेड फॉस्फोर की है, ओके। एंड द जो inner layer होगी हमारे पास वो कौन से कलर की होगी, वो green फॉस्फोर की होगी। inner layer हमारे पास green फॉस्फोर की होगी। चलिए अब आगे देखते हैं, देखो क्या चीज कहता है वो कि colours depends how far the electron beam penetrates into phosphor layers. अब ये कहता है कि जो आपको स्क्रीन पे कलर दिखेगा वो किस चीज पे डिपेंड करता है कि जो इलेक्ट्रॉन की बीम है वो कितना, जो हमारे पास रेड एंड green की जो लेयर है उनको कितना पेनिट्रेट कर पाती है, भाई कितना अंदर जाएगी उसके बेस पे कलर जनरेट होने वाला है। जो उनसे पे भी पेनिट्रेट करेगी उसके हिसाब से जो कलर जनरेट होगा वो आपको क्या होगा, इस स्क्रीन पे दिख जाएगा। ठीक है, तभी इसका नाम क्या पड़ा, beam penetration technique, की बीम जो है वो पेनिट्रेट कर रही है किसके अंदर, फॉस्फोर लेयर के अंदर। चलिए अब देखो आगे कैसे काम करता है कि कैसे जो बीम है वो पेनिट्रेट करवानी है नहीं करवानी वो हम देखते हैं। वो ये कहता है कि अगर लो इलेक्ट्रॉन बीम स्पीड होगी, अगर हमने जो बीम इलेक्ट्रॉन की जो निकाली उसकी स्पीड अगर कम होगी, स्पीड कम का मतलब कम पोटेंशियल दे रहे, कम हम वोल्टेज की देंगे आगे, तो उससे क्या होगा, तो उससे क्या होने वाला है कि अगर लो इलेक्ट्रॉन बीम स्पीड होगी तो वो स्ट्राइक करेगी ओनली रेड फॉस्फोर को, यानी कि वो सिर्फ इस रेड फॉस्फोर को ही स्ट्राइक कर पाएगी, इसी के अंदर घूमती जाएगी, वो आगे नहीं जा पाएगी, बस इस रेड लेयर का जितना भी एरिया कोटेड होगा उसी के अंदर घूमती जाएगी। ठीक है, क्योंकि क्या है सबसे स्टार्टिंग में इसको किससे जाना पड़ेगा, रेड पे स्पीड ज्यादा नहीं होगी तो क्या बाहर वाले पे अटकी रह जाएगी। ठीक है जी, देन उससे क्या होने वाला, thus produces red traces on the screen. अब रेड वाले पे ही रह गई तो क्या होगा, red color के स्पॉट्स हमें अपनी स्क्रीन पे दिखाई देंगे, जो भी हमें प्रिंट कराना है वो red color में आ जाएगा, लाइन पॉइंट जो भी होगा, जो भी अच्छा इमेज दिखानी वो उस तरीके से आ जाएगी। ठीक है, अगर वो कहता है कि अब मैं लो की जगह हाई स्पीड कर दूं तो भाई इलेक्ट्रॉन बीम की, तो क्या होगा, देखो हाई इलेक्ट्रॉन बीम जब क्या करेगी, पेनिट्रेट्स कर देगी इनटू green फॉस्फोर। अब वो रेड को पेनिट्रेट करते हुए कहां पे आ जाएगी, green पे आ जाएगी। जब इतनी स्पीड में मैं दूंगा तो green तक पहुंच जाएगी आगे तक, ठीक है ना। और बिल्कुल हो सकता है green से भी आगे निकल जाए, कोई बात नहीं, जो लेयर आगे, तो उससे क्या होगा, हमारे पास वो प्रोड्यूस करेगी green colour. भाई अगर लो करी तो रेड पे रह जाएगी, तो वो क्या देने वाली है, red color का। अगर हाई स्पीड में देंगे तो वो क्या करेगी, पेनिट्रेट कर जाएगी ग्रीन के अंदर, ग्रीन वाले में घुस जाएगी और ग्रीन ट्रेसेस देगी। अब बात आती है कि अगर ना मैं लो कर रहा हूं ना हाई कर रहा हूं, फिर क्या करेगा भाई, तो हमारे पास क्या आ गई, मीडियम स्पीड आ गई ना। तो अगर मैंने इलेक्ट्रॉन बीम की अगर मीडियम स्पीड कर दी तो क्या होने वाला है, वो प्रोड्यूस करेगी colours of the combination of red and green. तो रेड एंड ग्रीन के कॉम्बिनेशन से जो कलर प्रोड्यूस हो जाते हैं वो उनको शो करेगी। भाई मीडियम स्पीड में क्या होने वाला है कि रेड एंड ग्रीन के कॉम्बिनेशन से जो हमारे पास कलर जनरेट होते हैं बेसिकली वो उनको प्रोड्यूस करेगी, जिसमें बेसिकली इन्होंने कहा orange एंड yellow, तो इनके शेड हमारे पास दिखने लगेंगे कि orange yellow. तो यहाँ पे आपने क्या देखा बेसिकली कि यहाँ पे आपके पास चार कलर मिलने वाले हैं, रेड, ग्रीन, orange, yellow या उससे रिलेटेड शेड आपके पास, ठीक है। चलिए, तो अब हमने सारी वर्किंग देख ली है इसकी कि beam penetration की वर्किंग क्या है, मेरिट्स क्या है इसके कि ये इनएक्सपेंसिव है, ये इतनी महंगी नहीं पड़ती। जो कॉस्ट हमारे पास शैडो मास्क टेक्निक में आने वाली है ये उसकी हाफ होती है, इसका फायदा है। बट इसका नुकसान क्या है, ओनली फोर कलर जो मैंने बताए हैं वही मिलेंगे, उससे related shade and not good quality. इसके अंदर जो क्वालिटी होती है आपको उस लेवल की नहीं मिल पाती, ठीक है जी। चलिए, तो ये था आपके पास कलर सीआरटी जो मैं बात बताना चाहता था कि देखो आपके पास पेपर में 10 या 20 नंबर में क्वेश्चन सेट होगा और कैसे सेट होगा बिल्कुल डायरेक्ट वे में। 10 नंबर में आपसे पूछ लेंगे एक्सप्लेन beam penetration technique, कुछ घुमा फिरा के नहीं आना, सीधा एक्सप्लेन beam penetration technique. या 10 नंबर में शैडो मास्क टेक्निक को एक्सप्लेन करो, ठीक है जी। या 20 नंबर में क्या आएगा, एक्सप्लेन दोनों आप करो, बीम भी करो, beam penetration technique भी एक्सप्लेन करो, शैडो मास्क टेक्निक भी एक्सप्लेन करो, या इन दोनों के बीच में 5 नंबर में डिफरेंस आ जाएगा कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, या इसके फायदे क्या है, इसके नुकसान क्या है। इससे रिलेटेड इसके ऊपर कोई फालतू क्वेश्चन कभी नहीं बनता, क्योंकि पहली चीज जो मैंने बोली थी सबसे अच्छी चीज क्या है सीजी के अंदर, कभी भी घुमा फिरा के उल्ट पटांग क्वेश्चन कभी भी नहीं, सीधा डायरेक्ट 10, 15, 20 नंबर पर सीधा क्वेश्चन पूछते एक्सप्लेन करो, या इसका जो भी न्यूमेरिकल होगा वो डालो। न्यूमेरिकल तो सबसे ज्यादा इजी होता है अगर आपको फॉर्मूला पता होगा, ठीक है। तो ये कर लीजिए कलर सीआरटी मॉनिटर्स के अंदर beam penetration technique. अगली बार वीडियो के अंदर हम करेंगे शैडो मास्क टेक्निक, काफी इंपॉर्टेंट है, mainly question shadow mask technique पे आते हैं, उसे करेंगे। ये हो गया। एंड वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक एंड शेयर करना। और एक नेट गेट वालों के, नेट के वालों के हिसाब से बता दूं कि आपके पास इससे रिलेटेड एक्चुअली कोई इतना क्वेश्चन नहीं आता। कलर पूछ लेंगे कितने ज्यादा कलर कौन प्रोड्यूस करता है, बीम वाली करती है या शेडो वाली करती है, या इसका फायदा पूछ लिया जाएगा, ये होता है या ये होता है या नुकसान क्या है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। या beam penetration technique या कोई कलर सीआरटी मॉनिटर्स के अंदर हमारे पास कौन सी टेक्निक है कलर प्रोड्यूस करने की, वो आ जाएगा।
तो ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन या ज़्यादा मार्किंग में क्वेश्चन नहीं आता, सीधा थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर मैंने बोल ही दिया। एंड जो न्यू सब न्यू व्यूअर्स है प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर करना चाहते हैं तो। एंड अगर वो सब्सक्राइब करे तो प्लीज बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि जितने भी वीडियोस मैं डालूं उसकी आपको टाइमली नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए, ठीक है। चलिए thank you and take care, bye.